आपका पहला प्रश्न है, किस सिख गुरु ने कहा था सरदाद सिरे सार न दाद, मैंने सिर कटवा दिया लेकिन अपना रहस्य नहीं बताया? A Arjun Dev, B Hargobind, C Tegh Bahadur, D Guru Gobind Singh. आपका सही विकल्प है सी तेग बहादुर। आपका अगला प्रश्न है, आनंदपुर नगर की स्थापना किस सिख गुरु ने किया? A Guru Harikishan, B Guru Tegh Bahadur, C Guru Hargobind Singh, D Guru Arjun Dev. आपका सही विकल्प है बी गुरु तेग बहादुर। आपका अगला प्रश्न है, किस सिख गुरु को बाकला द बाबा कहा जाता है? A Arjun Dev, B Tegh Bahadur, C Guru Gobind Singh, D Guru Hargobind. आपका सही विकल्प है बी तेग बहादुर। आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस सिख गुरु की हत्या औरंगजेब ने कराई थी? A Guru Harikishan, B Guru Tegh Bahadur, C Guru Gobind Singh, D Guru Arjun Dev. आपका सही विकल्प है बी गुरु तेग बहादुर। आपका अगला प्रश्न है, सिखों के अंतिम गुरु कौन थे? A Guru Gobind Singh, B Guru Arjun Dev, C Guru Tegh Bahadur, D उपरोक्त में से कोई नहीं। आपका सही विकल्प है अ गुरु गोविंद सिंह। आपका अगला प्रश्न है, गुरु गोविंद सिंह का जन्म एक हजार छह सौ छियासठ में कहाँ हुआ था? A Kiratpur, B Amritsar, C Nanded, D Patna. आपका सही विकल्प है डी पटना। आपका अगला प्रश्न है, गुरु गोविंद सिंह की महानता निहित है इसमें कि अ वह सिख राज्य के संस्थापक थे, बी उन्होंने सिखों की सैनिक व्यवस्था का गठन किया, सी उन्होंने सिखों को शांतिप्रिय बना, डी उन्होंने औरंगजेब को पराजित किया। आपका सही विकल्प है बी उन्होंने सिखों की सैनिक व्यवस्था का गठन किया। आपका अगला प्रश्न है, सिखों को एक सैन्य लड़ाकू जाति के रूप में परिणत करना प्रारंभ किया था? अ गुरु अंगद ने, बी गुरु गोविंद ने, सी गुरु तेग बहादुर ने, डी गुरु अर्जुन देव ने।
आपका सही विकल्प है बी गुरु गोविंद ने। अगला प्रश्न है, किस सिख गुरु ने खालसा की शुरुआत की? अ Guru Nanak Dev, B Guru Gobind Singh, C Guru Angad Dev, D Guru Tegh Bahadur. आपका सही विकल्प है बी गुरु गोविंद सिंह। आपका अगला प्रश्न है, किस वर्ष वैशाखी के दिन तेरह अप्रैल को गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की नींव रखी थी? अ एक छह पाँच शून्य, बी एक छह नौ नौ, सी एक सात पाँच शून्य, डी एक सात नौ नौ। आपका सही विकल्प है बी एक छह नौ नौ। आपका अगला प्रश्न है, सिखों की सैन्य संप्रदाय मिलिट्री सेक्ट खालसा का प्रवर्तन किसने किया? A Har Rai, B Harkishan, C Gobind Singh, D Tej Bahadur. आपका सही विकल्प है सी गोविंद सिंह। आपका अगला प्रश्न है, किस सिख गुरु सिख गुरुस ने फारसी में जफरनामा लिखा था? A Guru Harirai, B Guru Harikishan, C Guru Gobind Singh, D Guru Tegh Bahadur. आपका सही विकल्प है सी गुरु गोविंद सिंह। आपका अगला प्रश्न है, गुरु गोविंद सिंह की रचनाएं हैं एक दशम ग्रंथ, दो चंडी चरित्र, तीन विचित्र नाटक, चार जफरनामा। अ एक दो एवं तीन, बी एक दो एवं चार, सी दो तीन एवं चार, डी एक दो तीन एवं चार। आपका सही विकल्प है डी एक दो तीन एवं चार। आपका अगला प्रश्न है, किस सिख गुरु के नेतृत्व में सिख राजनैतिक व सैनिक शक्ति के रूप में संगठित हुए? A Arjun Dev, B Tegh Bahadur, C Guru Gobind Singh, D Guru Hargobind. आपका सही विकल्प है सी गुरु गोविंद सिंह। आपका अगला प्रश्न है, किसने गुरु की गद्दी की प्रथा समाप्त करते हुए गुरुवाणी को ही गुरु का स्थान प्रदान किया? A Guru Harirai, B Guru Harikishan, C Guru Gobind Singh, D Guru Tegh Bahadur.
आपका सही विकल्प है सी गुरु गोविंद सिंह। आपका अगला प्रश्न है, दसवें पातशाह नामक ग्रंथ का संकलन किस सिख गुरु ने किया था? अ गुरु अंगद देव ने, बी गुरु अमरदास ने, सी गुरु रामदास ने, डी गुरु गोविंद सिंह। आपका सही विकल्प है डी। आपका सही विकल्प है डी गुरु गोविंद सिंह। आपका अगला प्रश्न है, दशम पातशाह नामक ग्रंथ में किस सिख गुरु के विचारों को संकलित किया गया है? अ गुरु नानक के, बी गुरु रामदास के, सी गुरु अर्जुन के, डी गुरु गोविंद सिंह के। आपका सही विकल्प है डी गुरु गोविंद सिंह के।